Karan Johar को लगा बहुत बड़ा झटका। वो करण जौहर जिन्हें आशा थी कि उनकी 10 फिल्में तो रिलीज हो ही जाएगी, वो अब भटक रहे हैं कि इन 10 फिल्मों को मैं रिलीज किस जगह करूं, क्योंकि ये फिल्में वो पहले नेटफ्लिक्स के साथ रिलीज करने वाले थे, लेकिन अब नेटफ्लिक्स बर्बाद हो गया है। पिछले कुछ ही महीनों में नेटफ्लिक्स ने दो लाख सब्सक्राइबर्स खोए हैं बनाने की जगह, और अभी मार्केट में जितने पॉपुलर ओटीटी प्लेटफॉर्म हैं, चाहे बात करें अमेजॉन प्राइम की या डिज्नी हॉटस्टार की, उसमें से नेटफ्लिक्स सबसे पीछे है। सबसे बड़ी बात, नेटफ्लिक्स की यह हालत सिर्फ इंडियन मार्केट में है, बाकी all over world Netflix top का ओटीटी प्लेटफॉर्म है। बावजूद उसके ये नेटफ्लिक्स इंडिया में पिट गया। इसके पीछे कारण ये है कि नेटफ्लिक्स वालों ने जब मार्केट रिसर्च की तो मार्केट के कुछ ही चुनिंदा प्रोड्यूसर्स जो अपने कपड़ों के लिए और अपनी स्टाइलिंग के लिए जाने जाते हैं, बजाय अपनी फिल्म मेकिंग के स्टाइल के लिए, उनके बातों में आ गए और उन पर पैसा खर्च किया। इसमें नाम करण जौहर का भी शामिल है। करण जौहर ने पिछले कुछ समय में अपनी मैक्सिमम टू मैक्सिमम डॉक्यूमेंट्रीज और शॉर्ट फिल्म्स जो है धड़ल्ले से नेटफ्लिक्स के लिए ही बनाई, चाहे उन्होंने अच्छा बिजनेस किया हो या नहीं किया हो। और तो और जिन सीरीज को बहुत माइल्ड रिस्पॉन्स मिला उनके भी सीक्वल्स बनाए, जैसे कि fabulous lives of Bollywood wives, अंग्रेजी नाम रख दिया, बॉलीवुड की स्टार वाइफ्स की कहानियां बता दी। इंडियन ऑडियंस ने तो इन कहानियों से कनेक्ट किया है नहीं, और इंटरनेशनल ऑडियंस जो है वो इंडियन स्टार्स की वाइफ्स को क्यों देखेंगे, वो हॉलीवुड स्टार्स की वाइफ की लाइफ जानना चाहेंगे। यही कारण है कि इस तरह के कंटेंट के कारण नेटफ्लिक्स को ना फायदा हुआ, ना इंडियन ऑडियंस नेटफ्लिक्स से कनेक्ट कर पाई, और नेटफ्लिक्स अब 90% जो प्रोजेक्ट्स जिसमें नेटफ्लिक्स ने इन्वेस्ट किया था उन्हें कैंसिल कर रहा है। इसमें करण जौहर की कम से कम 10 फिल्में अटक चुकी है। अब करण जौहर को दर दर भटकना पड़ रहा है दूसरे ओटीटी प्लेटफॉर्म के लिए, जहां पर वो अपने इन सीरीज को या इन फिल्मों को रिलीज कर पाए। जैसे ही कल नेटफ्लिक्स के इंडियन मार्केट से गायब होने की बात आई कि नेटफ्लिक्स का सुपड़ा जो है यहाँ से साफ हो सकता है, तो इसी बीच खबर आ गई कि करण जौहर अपनी आने वाली 10 से ज़्यादा फिल्में और सीरीज जो है वो अमेजॉन प्राइम के साथ रिलीज करने वाले हैं। एक बड़ी डील हुई है। वेल, आपको बता दें कि इस डील के पीछे कारण यही है कि करण के पास कोई और ऑप्शन नहीं बचा था। थिएटर में फिल्में चल नहीं रही है, साउथ इंडस्ट्री ने वैसे ही बॉलीवुड को परेशान किया हुआ है, ऐसे में अब ओटीटी पर भी ज़्यादा कुछ प्लेटफॉर्म्स है नहीं, इसीलिए जब नेटफ्लिक्स जा रहा है तो करण जौहर के पास सिर्फ रास्ता अमेजॉन का ही बचा है। कुछ ही दिनों पहले करण जौहर ने नेटफ्लिक्स वालों को बटरिंग करने के लिए अपने घर पर एक पार्टी भी रखी थी, जहां पर नेटफ्लिक्स के मार्केटिंग हेड वगैरह मौजूद थे, और इस पार्टी में करण जौहर ने अपनी गैंग के उन स्टार्स को जिन्हें वो सब जगह फ्लॉन्ट करते हैं, चाहे अपना कॉफ़ी विद करण शो हो, चाहे अपनी फिल्में हो या कुछ और जगह हो, उन्हीं स्टार्स को बुलाया बताने के लिए कि मैं इतने स्टार्स से कांटेक्ट में हूँ और मैं इन स्टार्स के साथ फिल्में कर सकता हूं, लेकिन अफसोस इसका कोई फ़ायदा नहीं हुआ। करण जौहर को अब भटकना पड़ रहा है अपने कंटेंट को रिलीज़ करने के लिए।